पंजाब की सिमा से लेकर दिल्ली हर्याना बॉडर पर रोड उपर अलग-अलग किसान युनियोनों की अपिल पर जो किसान भाई आज अपना अंदोलन कर रहे हैं वो सभी को मैं अपिल करना चाहता हूं कि भारत सरकार आपसे चर्चा करने के लिए तैयार ही है तीन डिसंबर को कुशी मंत्री जी ने आपको निमंत्रन पत्र भेजा है चर्चा के लिए और भारत सरकार आपकी हर समस्या और आपकी हर मांग पर विचार विमर्ज करने के लिए तैयार है दूसरा अभी अलग-अलग जगा पे निशनल हाईवे पर स्टेट हाईवे पर किसा अपने ट्रेक्टर और ट्रॉली के साथ इतनी ठंड में खुले में बैठे हुए हैं इस सब को मैं अपिल करना चाहता हूं कि दिल्ली पुलीस आपको एक बड़े मैदान के अंदर सीफ्ट होने के लिए सीफ्ट करने के लिए तैयार है आप कुरूपिया वहां पर जाईए वहां पुलीस परमिशन भी आपको कारेक्रम करने की दी जाएगी आप वहां पर मंच भी लगा सकते हैं वहां ट्वाइलेट्स आदी सुविधाय भी बना दी गई है वहां पर एंबुलन्स की और स्वास्त की सुविधाय भी निरंतर रहेगी पानी की सुविधा भी निरंत तरीके से लोकतांत्रिक तरीके से करते हैं तो मुझे लगता है कि इससे किसानों की भी परेशानी कम होगी और आवाजा ही कर आम जनता की भी परेशानी कम होगी और अगर किसान विन्यन चाहते हैं कि भारत सरकार जल्द बात करें तीन तारिक के पहले इन से बात करें तो मेरा आप सभी को ए आस्वासन है कि जैसे ही आप लोग इसमें सिफ्ट हो जाते हैं एक स्ट्रक्चर जगे पे अपने आंदोलन को सिफ्ट करते हैं और वहां पर आप अच्छी तरीके से सेट हो जाते हैं दूसरे ही दिन भारत सरकार आपके साथ आपकी समस्या और मांगों के लिए बाच्चीत करने के लिए तयार है अता किसान उनियन के सभी नेताओं को मैं एक कहना चाहता हूं कि आप सारे किसान भाईयों को लेकर जो स्थान दिल्ली पुलिस ने तय किया है वहीं पर आजाईए पुलिस परमिसन के साथ सान्ती पूरवक तरीके से लोगतांत्रिक तरीक और सिग्र भारत सरकार आपसे बाच्चीत करने के लिए तयार है बाच्चीत को भी आगे बढ़ाईए इसमें किसानों की भी सुईदा ज्यादा रहेगी और रोड पर आने जाने वाले नागरिकों की भी सुईदा ज्यादा रहेगी यह बात के लिए मैं किसान भाईयों को से एक बार आश्वस्त करना चाहता हूं कि आपके सिफ्ट होते ही टूरंत ही हम आपसे बात्चीच शुरू करेंगे दूसरे ही दिन बात्चीच शुरू करेंगे और आप सांति पुर्ण तरीके से आपका अंदोलन भी जाएंगे.